आज हम बनाएंगे बहुत टेस्टी मज़ेदार paneer और shimla mirch ki sabji. ये sabji झटपट से बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। इसे मैंने बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाया है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये sabji ज़रूर पसंद आएगी। Hello Dosto, स्वागत है आपका Indian Food Tutorial में। तो दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को subscribe kijiyega bell icon के साथ, और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। paneer ki sabji बनाने के लिए cooker में डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाता है हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा को अच्छे से क्रैकल होने दीजिए। अब हम इसमें आठ से दस कलियां बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे। एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। दो मीडियम साइज की बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे। तीनों चीज़ों को हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। मसालों को लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए भूनेंगे। तो मसालों को मैंने एक मिनट भून लिया है। अब हम इसमें दो मीडियम साइज के बारीक कटे हुए टमाटर डालेंगे। टमाटर को मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए पकाएंगे ताकि टमाटर हल्के से सॉफ्ट हो जाएं। तो आप देख सकते हैं कि टमाटर हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। मैंने टमाटर को दो मिनट पका लिया है। अब हम इसमें बड़े कप से दो कप पानी डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। इसे अच्छे से मिला देंगे और इसे अच्छे से मिलाने के बाद cooker का ढक्कन बंद कर देंगे और तकरीबन चार सीटी आने तक इसे पका लेंगे। तो इसमें चार सीटी आ चुकी हैं। अब हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और cooker का प्रेशर निकलने तक वेट करेंगे। cooker का प्रेशर निकल चुका है। अब हम इसका ढक्कन हटाकर चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये ग्रेवी अच्छे से पक गई है। अब हम ग्रेवी को मैसर से अच्छे से मैश करेंगे ताकि हमने जो इसमें टमाटर प्याज डाले हैं ये अच्छे से मैश हो जाएं और ग्रेवी भी देखने में अच्छी लगने लगे। हमने इसे अच्छे से मैश कर लिया है। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच क्रश की हुई कसूरी मेथी डालेंगे, मिला देंगे। तो बस ये हमारी ग्रेवी बनकर तैयार है। अब हम paneer और shimla mirch को फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए गरम पैन में एक बड़ा चम्मच बटर डालेंगे। बटर को अच्छे से मेल्ट होने दीजिए। जैसे ही बटर मेल्ट हो जाता है हम इसमें paneer डालेंगे। मैंने यहाँ पर 200 ग्राम paneer को इस तरह से क्यूब्स में काट लिया है।
साथ ही एक चौथाई चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने से paneer एकदम सॉफ्ट रहता है, कड़ा नहीं होता। paneer को मीडियम फ्लेम पर हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लीजिए। और यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ की shimla mirch को क्यूब्स में काट लिया है, इसे भी हम paneer के साथ फ्राई कर लेते हैं। और यहाँ पर मीडियम टू हाई फ्लेम पर paneer और shimla mirch को एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे। हमें इनका हल्का सा कलर चेंज करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो ये paneer और shimla mirch हल्का सा फ्राई हो गया है। अब हम इसे ग्रेवी में डाल देते हैं, जो हमने पहले से ग्रेवी बनाकर रखी है। इसे अच्छे से मिला दीजिए और इसे अच्छे से मिलाने के बाद कवर करके दो से तीन मिनट पकाएँगे। cooker के ढक्कन को इस तरह से आधा कवर करके पकाइएगा और बीच-बीच में एक दो बार सब्जी को चला दीजिएगा। तो मैंने सब्जी को तीन मिनट पका लिया है और आप देख सकते हैं कि सब्जी बहुत अच्छे से पक गई है और इसकी ग्रेवी एकदम परफेक्ट है, ना ही ज़्यादा पतली है और ना ही ज़्यादा गाढ़ी। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। तो आपने देखा कि cooker में फटाफट से ये paneer और shimla mirch की sabji बनकर तैयार हो गई है और इसे मैंने बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाया है। अब हम इसे सर्विंग बाउल में सर्व कर लेते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.